दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Suryabuzz में। और आज आपको मैं बताऊंगा इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया के बीच जो दूसरा T20 मैच होने वाला है, आपको मैं टीम बताऊंगा। और आपको पता ही होगा कि आपको फाइनल टीम ये नहीं होती है, क्योंकि जब तक आपको टॉस नहीं हो जाएगा तब तक हम लोग को नहीं पता चलता है कि कौन खेल रहा है कौन नहीं खेल रहा है। वैसे एक प्रोबेबल आपको प्लेइंग इलेवन पता चल जाता है, उसमें एक दो चेंजिंग होता है, तो मैं अपने टेलीग्राम पे बता देता हूँ। तो आप लोग को Telegram Channel से जुड़ना बहुत ही ज़रूरी है। आप लोग टेलीग्राम पे जाओ, वहाँ पे at the rate of Suryabuzz eleven लिख कर आप सीधे जुड़ सकते हो। और अगर नहीं वहाँ से आप लोग को दिक्कत हो रही है तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चले जाओ, वहाँ पे टेलीग्राम का लिंक है और आप सीधे वहाँ पे क्लिक करके जुड़ सकते हो। अभी देखो मैं टीम के बारे में बताऊँगा। और पिछला मैच में भी हम लोग की टीम काफ़ी अच्छी की थी, सब लोग मैक्सवेल को कैप्टन वाइस कैप्टन बनाए थे, लेकिन हम लोगों ने क्रिस ग्रीन को वाइस कैप्टन बनाया था और हार्दिक को कैप्टन, और दोनों ही हम लोग को अच्छे खासे पॉइंट देके हम लोग को पूरी तरह से क्लीन स्वीप हम लोग किए थे। तो फिर आज हम लोग क्लीन स्वीप करेंगे और आज फिर हम लोग जीतने वाले हैं। तो आप लोग ध्यान से देखिए वीडियो और आप लोग समझिए। तो अभी देखो यहाँ पे दिनेश कार्तिक को हम लोग पहले मैच में लिया था, लेकिन दिनेश कार्तिक को बहुत कम बॉल मिला खेलने के लिए और वो फ्लॉप हो गए। उसके बाद मैथ्यू वेड देखो एक अच्छी पारी खेलते हैं, ऑस्ट्रेलिया के विकेट जल्दी जल्दी गिर जाते हैं तो वो आते हैं और अच्छी खासी जिम्मेदारी से पारी, जैसे पिछले मैच में इन्होंने अच्छी खासी पारी खेल के गई और पॉइंट दे के गए। तो फिर हम लोग होप करेंगे कि मैथ्यू वेड उसी फॉर्म को दोहराना चाहेंगे। आप लोग चाहो तो दिनेश कार्तिक को भी यहाँ से ले सकते हो, अगर चाहो तो दिनेश कार्तिक को। दिनेश कार्तिक भी आते हैं, ताबड़तोड़ पारी खेलते हैं लास्ट में, लेकिन मैथ्यू वेड जो फॉर्म है उनको देखकर मैं उनको ले रहा हूँ। इंग्लिश को देखो टॉप ऑर्डर में दिखाया गया था, लेकिन पिछली बार काफ़ी चार पाँच नंबर पर उतारा गया, तो इनको आप लोग चाहो तो ग्रैंड लीग में यूज जरूर करना। बाकी हम लोग करते हैं बैटिंग सेक्शन। देखो बैटिंग सेक्शन में मैंने विराट कोहली को ड्रॉप किया है, क्योंकि विराट कोहली का क्रेडिट भी ज़्यादा है इस पर, और दूसरे ऐप पे हम लोग कोशिश करेंगे कि लेने की, क्योंकि देखो विराट कोहली को छोड़ना आपको ख़तरों से खेलना है, क्योंकि विराट कोहली एक ऐसे बल्लेबाज हैं जो कभी भी आपको बड़ी पारी खेल के दे सकते हैं। तो अगर आप छोड़ते हो तो रिस्क ले रहे हो, या तो आप पूरी तरह से जीतोगे या तो पूरी तरह से डूबोगे। तो ये चीज़ अगर आप लोग को रिस्क लेना होगा तो विराट कोहली को ड्रॉप कर सकते हो। फिलहाल मैं विराट कोहली को अपनी टीम में नहीं ले रहा हूँ, क्योंकि यहाँ क्रेडिट का भी प्रॉब्लम है और पिछले मैच में जिस तरह से वो आउट हुए थे उस पर भी थोड़ा सा आपको दिक्कत। तो उसके बाद देखो यहाँ पे रोहित शर्मा, सूर्य कुमार यादव, स्टीवन स्मिथ और के एल राहुल, ये आपको चार बेहतरीन बल्लेबाज हैं दोनों अपनी टीमों के और अच्छा खासा स्कोर कर रहे हैं। रोहित शर्मा भी पिछले मैच में जल्दी आउट हो गए थे, लेकिन इस बार अच्छा करेंगे। और सूर्य कुमार यादव मिडिल ऑर्डर में एक आज हमेशा अच्छी पारी खेलते हैं, जब भी वो आते हैं अपनी जिम्मेदारी से अच्छी पारी खेल के टीम के लिए रन बना के जाते हैं। स्टीवन स्मिथ देखो पिछली मैच में वो भी अच्छी पारी खेले थे और हमेशा रन बनाते हैं, भले थोड़ा सा स्लो बनाते हैं, लेकिन मैंने पिछले मैच में भी आपको बताया था कि भले वो स्लो थोड़ा सा आते हैं लेकिन आपको रन बना के जाते हैं तीस चालीस रन। राहुल ज़बरदस्त फॉर्म में है, और अच्छा खासा रन बना के अपनी टीम के लिए योगदान दे रहे हैं। डेविड को अगर आप लोग चाहो, डेविड और फिंच को देखो, ये लोग हीटर टाइप के हैं, ये लोग थोड़ा सा ना मतलब गैर जिम्मेदाराना शॉट खेल के आउट हो जाते हैं। जैसे पिछले मैच में अक्षर पटेल के गेंद पे फिंच बोल्ड हो गए। तो ये अक्षर पटेल कुछ खास क्वालिटी नहीं, लेकिन एक लाइन लेंथ उनकी सटीक होती है और वो थोड़ा सा स्पीड रखते हैं अपने गेंद में, तो वो नहीं समझ पाए और बोल्ड हो गए। तो ये चीज़ आप लोग को समझना ज़रूरी है। और इस फिंच और डेविड को अगर आप लोग ग्रैंड लीग की टीम बना रहे हो उसमें ज़रूर रखना। उसके बाद देखो मैक्सवेल, हार्दिक पांड्या और ग्रीन, ये तीनों आपको बेहतरीन ऑलराउंडर हैं। देखो अक्षर पटेल को पिछले मैच में विकेट मिला था और अक्षर पटेल या मैक्सवेल, इन दोनों में से किसी एक को ड्रॉप कर सकते हो जिसको चाहो। लेकिन ये देखो बैटिंग पिच है और अक्षर पटेल को कोई ज़रूरी नहीं है कि हर मैच में विकेट ही मिलेगा। मैक्सवेल एक ऐसे बल्लेबाज हैं जो बहुत बड़ी पारी खेल लेते हैं, कभी-कभी 20-30 गेंद में ही 60-70 रन बना देते हैं, तो इसलिए मैं इनके साथ जा रहा हूँ। और ये थोड़ा बहुत बॉलिंग भी करते हैं अपनी टीम के लिए। तो अक्षर पटेल पे मैक्सवेल जब भी आएंगे तो भारी ही पड़ेंगे, इसीलिए मैं मैक्सवेल के साथ जाऊँगा, क्योंकि पिछली पारी में आउट हो गए थे लेकिन हर बार वो आउट नहीं होते हैं। वैसे हार्दिक पांड्या बहुत बैटिंग बॉलिंग से ज़बरदस्त, जब आईपीएल जब से ख़त्म हुआ तब से इनका प्रदर्शन काफ़ी लाजवाब हो गया है। क्रिस ग्रीन आपको बैटिंग करते हैं टॉप ऑर्डर में, उसके साथ साथ बॉलिंग भी करते हैं, जैसे पिछले मैच में उनको विकेट भी मिला था। उसके बाद देखो बुमराह को मैंने यहाँ पे लिया हुआ है, क्योंकि बुमराह का मैक्सिमम चांस है कि आज खेलेंगे उमेश यादव की जगह पे, तो बुमराह रिटर्न हो गए हैं टीम में, तो ये अगर खेलते हैं तो मैं इन्हीं को लूँगा, अगर नहीं खेलेंगे तो फिर भुवनेश्वर कुमार या पैट कमिंस में से किसी एक को हम लोग ले सकते हैं। हैज़लवुड लगातार विकेट निकालते हैं, डेथ ओवर में भी आते हैं, इसलिए इनके साथ मैं गया हूँ। देखो जंपा और चहल में से किसी एक को लेना चाहो अगर ले सकते हो, क्योंकि दोनों क्वालिटी बॉलर हैं और दोनों हमें विकेट टेकर हैं, अपनी अपनी टीम के लिए हमेशा विकेट निकाल के देते हैं। पैट कमिंस का सबसे प्लस पॉइंट होता है कि ये ओवर पूरा करते हैं, डेथ में भी आते हैं और ऊपर से आपको अगर इनकी बैटिंग आती है तो 10-20 रन भी बना के दे सकते हैं। हर्षल पटेल कुछ खास नहीं कर पा रहे हैं, पिछले मैच में भी बहुत मार खा गए थे। उमेश यादव के जगह पे हो सकता है तो बुमराह खेलेंगे, मैंने बता दिया। एलिस देखो एक ऐसे गेंदबाज हैं जो मतलब अच्छी खासी गेंदबाजी करते हैं और एक ऐसे बॉलर हैं जो कि कभी भी लगातार दो गेंद एक जैसे नहीं फेंकते हैं, हर गेंद इनकी विविधता होती है, कभी स्लोअर डालते हैं, कभी कटर और ये आपको स्विंग, तो स्पीड भी स्पीड भी इनके पास अच्छी खासी है। तो ये कभी भी आप देखेंगे, इनको ध्यान से देखिएगा, कभी भी दो बॉल जब लगातार फेंकेंगे तो दोनों एक जैसी गेंद नहीं होती है, दोनों में चेंजिंग होती है। तो एक अच्छे क्वालिटी बॉलर हैं और पिछले मैच में भी तीन विकेट निकाले थे, इस मैच में भी हम लोग होप करेंगे कि अच्छा खासा विकेट लेके जाएँ। उसके बाद भुवनेश्वर कुमार को ग्रैंड लीग में यूज़ करना, भुवनेश्वर कुमार कुछ खास नहीं कर पा रहे हैं और विकेट भी नहीं निकाल पा रहे हैं और डेथ ओवर में ये काफ़ी अच्छे खासे मार खा जा रहे हैं। उसके बाद देखो अगर हम लोग देखते हैं तो यहाँ पे अभी कैप्टन हार्दिक पांड्या, क्योंकि बैटिंग बॉलिंग से ज़बरदस्त प्रदर्शन दे रहे हैं। पिछले मैच में भी हम लोग को अच्छा खासा इन्होंने पॉइंट दिलाया था। क्रिस ग्रीन को देखो, इस बार सब लोग कैप्टन वाइस कैप्टन करेंगे। हम लोगों ने पिछली बार भी किया था और अच्छे खासे जीते थे। एक बेहतरीन आपको बैटिंग के साथ साथ बॉलिंग भी करके विकेट निकाल के दे सकते हैं। और कुछ अलग करना चाहो तो बुमराह या हैजलवुड में से किसी एक को कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो। और बाकी अगर ऊपर में देख रहे हो तो स्मिथ, रोहित शर्मा और राहुल, ये भी कैप्टन वाइस कैप्टन के एक अच्छे ऑप्शन हो सकते हैं। बाकी इसमें जो भी चेंजिंग हुआ मैं अपने टेलीग्राम पे दूंगा। और अभी जो प्रिडिक्शन मात्र टीम होती है, अभी फाइनल टीम नहीं होती। फिलहाल इस टीम से आप लोग ज्वाइन कर सकते हो लीग। बाकी फाइनल टीम आपको आफ्टर टॉस जो होता है, जब टॉस हो जाएगा तो उसके बाद आपको फाइनल टीम मेरे Telegram Channel पे आती है। एक्सपर्ट के द्वारा टीम आती है, उस पर कोई चार्जेस नहीं लिए जाते हैं, बिल्कुल फ्री में टीम अवेलेबल कराई जाती है। तो आप लोगों से बस एक होगा कि आप लोग थोड़ा सा लाइक करते जाओ, वीडियो को शेयर करते जाओ। फिर मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Thank you. और अगर आपको वीडियो थोड़ी भी पसंद आएगा तो लाइक ज़रूर करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। ठीक है, thank you.